कई लोग कह रहे हैं कि हमारे लड़के चौकीदार नहीं बनेंगे, तो क्या बनेंगे? आतंकवादी बनेंगे? Narendra Modi अगर राष्ट्र के नेता हैं तो उनको राष्ट्र के स्वामी नहीं है, वो चौकीदार हैं, सेवक हैं। उन्होंने, उनको तो सोने के चम्मच लेके पैदा हुई हैं वो। वो क्या जाने चौकीदार क्या होता है, वो क्या जाने चाय वाला क्या होता है।
नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जिन्होंने खुद को बताया चौकन्ना चौकीदार, उन पर विपक्ष ने छोड़े जुबानी तीर। देश के चौकीदार को बताया चोर, लेकिन सरकार ने बताया प्योर। क्या आप भी चौकीदार हैं? सुनिए BHU प्रोफेसर कौशल किशोर मिश्रा के दिल की आवाज, सिर्फ NMF न्यूज पर।
कि चौकीदार की चौकसी से कैसे भ्रष्टाचारी बौखलाए हुए हैं।
चौकीदार चोर नहीं है, चौकीदार प्योर है। बोलो चौकीदार, चौकीदार का दोबारा पीएम बनना श्योर है। देश की समस्याओं का वही क्योर है।
दैट देश का चौकीदार चोर है।
पीएम मोदी की मुहिम मैं भी चौकीदार हूं, क्या आप, आप इसका समर्थन करते हैं?
अब देखिए, ये बात चौकीदार शब्द को पहले आपको समझना पड़ेगा। भारत के लोग चौकीदार का अर्थ ही नहीं समझ पा रहे हैं। मोदी ने चौकीदार शब्द को आध्यात्मिक, नैतिक, सामाजिक और भारतीय संस्कृति के अनुसार प्रोपोगेट किया। चौकीदार का मतलब होता है द्वारपाल। नीति, नीति शतक में एक लाइन लिखा है, द्वारपाल राज्ञ, राजा ही द्वारपाल है। कौटिल्य लिखता है कि सचिव द्वारपाल, सचिव द्वारपाल है। नीति विमर्श लिखता है कि नारी द्वारपाल, नारी अपने परिवार की द्वारपाल है। तो द्वारपाल का क्या मतलब होता है? द्वारपाल का मतलब चौकीदार, जो जिसकी सुरक्षा करे वह चौकीदार है। Narendra Modi अगर राष्ट्र के नेता हैं तो उनको राष्ट्र के स्वामी नहीं है, वो चौकीदार हैं, सेवक हैं, इसमें कोई बहस की बात नहीं है। Narendra Modi को उस तरह के पाखंडवादी नेतृत्व को के बर-, म, की तरह अगर जीना चाहेंगे तो भारत की जनता स्वीकार नहीं करेगी, क्योंकि उन्होंने पहले ही कह दिया कि मैं चाय वाला हूं। जब मैं चाय वाला हूं तो चाय वाला आम जनता है। हम भी तो चाय वाले हैं मैडम। हम अपने घर में हमारी पत्नी चली जाती हैं और चाय की तलब पड़ती है तो हम घर में चाय बनाते हैं, तो हम भी तो चाय वाला हैं, तो हम गंदे हो गए।
हम चौकीदार करके खराब हो गए। कई लोग कह रहे हैं कि हमारे लड़के चौकीदार नहीं बनेंगे, तो क्या बनेंगे? आतंकवादी बनेंगे, राष्ट्रद्रोही बनेंगे, भारत को टुकड़े करने वाले गैंग के सदस्य बनेंगे, क्या बनेंगे? चौकीदार आध्यात्म। और जो लोग चौकीदार चोर कह रहे हैं वो भारत की संस्कृति को गाली दे रहे हैं।
लेकिन सर, प्रियंका गांधी वाड्रा कहती है कि चौकीदार तो सिर्फ अमीरों के होते हैं और राहुल गांधी तो ना सिर्फ देश में बल्कि दुनिया में जाके कहते हैं कि हमारे देश का चौकीदार ही चोर है।
अरे भाई, प्रियंका गांधी तो अमीरी ही देखी है, चौकीदारी तो देखा नहीं उन्होंने। उन्होंने उनको तो सोने के चम्मच लेके पैदा हुई है वो। वो क्या जाने चौकीदार क्या होता है, वो क्या जाने चाय वाला क्या होता है। कभी क्या चौकी पर जमीन पर सोया उन्होंने? बताएं प्रियंका गांधी, चौकीदार का नेता चौकीदार आदमी नहीं होता, चौकीदार हमारा भाई नहीं है। चौकीदार हमारे अमीरों का कौन सा चौकीदार? अमीर तो खुद चौकीदार है। गांधी ने कहा था कि जो देश का अमीर है वो ट्रस्टी है, वो धन का मालिक नहीं है, वो चौकीदार है। ट्रस्टी मतलब चौकीदार, भारत के धन का चौकीदार है अमीर। तो अमीरों के चौकीदार होंगे या अमीर चौकीदार होंगे तो क्या चौकीदार का कि भारत का हर युवा 125 करोड़ भारत माँ का चौकीदार बने, उसकी रक्षा करे, उसकी उसकी संप्रभुता की रक्षा करे, उसके सम्मान की रक्षा करे, उसके गौरव की रक्षा करे, गरीबी को मुक्त करे, अशिक्षा को मुक्त करे, भ्रष्टाचार से, से भारत को मुक्त करे। और भ्रष्टाचार से मुक्त करना ही चौकीदारी है, गरीबी को भारत से मुक्त करना ही चौकीदारी है, कुशिक्षा से भारत को मुक्त करना ही चौकीदारी है, और रोजगार युक्त सशक्त भारत बनाना ही चौकीदारी है। इस बात को चौकीदार के संदर्भ में समझना चाहिए। Narendra Modi अगर चौकीदार हैं तो भारत का 125 करोड़ जनसंख्या, चौकीदार, चाहे वो प्रोफेसर हो चाहे वो कोई भी हो, सब चौकीदार हैं। और भारत माँ का चौकीदार बनने में हमारे जैसे लोग गर्व का अनुभव करते हैं। बहुत बहुत।
पचास पचपन पन्नों का ढकोसला पत्र आया है। आने वाले पांच साल में उनके क्या मंसूबे हैं उसका सारा उसमें लिखान है। पूरे मैनिफेस्टो में, उनके पूरे ढकोसला पत्र में एक बार भी मध्यम वर्ग शब्द नहीं है। भाइयों बहनों, ऐसी कांग्रेस को आप माफ कर सकते हैं क्या? इसलिए कांग्रेस से सतर्क रहिए, चौकीदार की तरह चौकन्ने रहिए। साथियों, कांग्रेस के इतिहास को देखेंगे तो एक पैटर्न दिखाई देती है। जब भी ये पार्टी संकट में आती है तब झूठे वादों का एक पिटारा खोल देती है और बाद में गजनी बन जाती है। आपको गजनी फिल्म याद है ना? 2009 में इन्होंने कहा कि किसानों के घर पर आकर समर्थन मूल्य पर अनाज खरीदा जाएगा। अरे घर तो छोड़िए, मंडी में भी वो अनाज नहीं खरीद पाए।
ये BJP, शिवसेना, एनडीए की सरकार है जिसने लागत का डेढ़ गुना समर्थन मूल्य देने का वादा पूरा किया। ये एनडीए की सरकार है जिसने देश के 12 करोड़ किसानों के खाते में हर साल पचहत्तर हजार करोड़ रुपए सीधे जमा कराने का काम शुरू किया है। साथियों, ये कांग्रेस वाले हर ढकोसला पत्र में किसान को सिंचाई से जोड़ने का वादा करते हैं, लेकिन इनकी लटकाई निन्यानवे बड़ी सिंचाई परियोजनाओं को हमारी सरकार तेजी से पूरा कर रही है। इन्होंने गरीबों को आरक्षण देने का भी वादा किया था, लेकिन उसके बाद फिर गजनी हो गए। सामान्य वर्ग के गरीबों को 10% आरक्षण देने का काम किया तो ये चौकीदार ने किया, वो भी बाकी किसी भी वर्ग का हक छीने बिना, कोई भी छेड़छाड़ किए बिना, किसी के हक को छुए बिना, सारे समाज में प्रेम और सद्भावना का वातावरण बनाए रखते हुए इतना बड़ा फैसला हमने कर लिया। साथियों, ये पहली बार देख रहा हूं कि 5 वर्ष बाद भी जनता में विपक्ष के प्रति, कांग्रेस के प्रति, एनसी के प्रति, शरद पवार की पार्टी के प्रति उनका जो गुस्सा है वो गुस्सा जरा भी कम नहीं हो रहा है। इस गुस्से ने कांग्रेस में अफरा तफरी मचा दी है। हालात ये है कि कांग्रेस के नामदार ने माइक्रोस्कोप लेकर भारत में एक ऐसी सीट खोजी है जहां पर वो मुकाबला करने की ताकत रख सके। सीट भी ऐसी जहां पर देश की मेजोरिटी माइनॉरिटी में है, मुकाबला भी ऐसा जहां जाते ही विरोधी दल को कह दिया कि मैं आपके विरोध में कुछ नहीं कहूंगा। मैं अभी नांदेड़ में हूं, लेकिन अमेठी के लोगों से कहूंगा कि इसे याद रखे, अपना ये अपमान भी याद रखे। साथियों, ये जो नई सीट नामदार ने खोजी है, वहां पर कांग्रेस की क्या स्थिति है ये उन तस्वीरों से पता चलता है। सोशल मीडिया में खूब चल रहा है। जब नामदार वहां की सड़कों पर निकले थे, आपने वो तस्वीरें देखी है क्या? सोशल मीडिया में देखा है ना?
कांग्रेस का झंडा किस कोने में है ढूंढना पड़ता था। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष का जुलूस और कांग्रेस का झंडा खोजना पड़ता था। ये हाल है कांग्रेस का। साथियों, कांग्रेस की हालत टाइटैनिक जहाज की तरह है। ये हर एक नए दिन के साथ डूबती ही जा रही है। कांग्रेस के साथ जो जो इस जहाज में बैठा था वो एनसीपी की तरह या तो खुद भी डूब रहा है या उठ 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 करके जान बचाने के लिए भाग रहा है।